Hello everyone, welcome to Yash ki craftshala. तो क्राफ्टशाला में आज हम फिर से तैयार है एक और नए क्राफ्ट के साथ में, और ये रोज़ वाला मैंने बनाया है और यकीन मानिए बहुत ही प्यारा लगता है, थोड़ा सा डिफरेंट है। वही इसके लिए मैंने पहले रोज़ बनाया है, उसके बाद में हमने वाइट वाला थोड़ा सा टैसल से डिफरेंट थोड़ा सा बनाया है, उसके बाद टैसल है, लास्ट में हमने जो हैंगिंग है वो बनाया है, मीन्स जो ऊपर से हैंग करने वाला जो डोरी रहता है वो। तो कुछ इस तरीके से आ, मैंने चार चार उलन थ्रेड लिया है, उसके बाद उसको चोटियों जैसे गूँथ कर इसको दोनों एंड को हमने बांध दिया है। और इसमें ध्यान ये रखना है कि जब भी आप चोटी गूँथे उसको बहुत ही ढीला गूँथिएगा। आप जितना ढीला गूँथेंगे उतना ही प्यारा आपका रोज़ बनेगा। अगर आप इसको टाइट गूँथेंगे तो रोज़ उतना प्यारा नहीं बन पाएगा जैसे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वैसे। तो कुछ इस तरीके से और घुमाते हुए हल्के हाथों से आ, हमने रोज़ बना लिया है। अब इसके पीछे हमको क्या करना है, लेना है वापस से सुई एवं धागा और इसको सिक्योर करना है, सिलना है। इसको भी थोड़ा से हल्के हाथों से कीजिएगा क्योंकि अगर हम ज़्यादा टाइट इसको खींचेंगे तो वो सिकुड़ जाएगा। तो इसका आंसर इसको हल्के हाथों से हमको सिलना है, ज़्यादा खींचना नहीं है, तो इस बात का आप ध्यान दें। अब रोज़ बन जाता है तो अपन का ऐसा लगता है कि इसके पीछे में थोड़ा ग्रीन कलर का कुछ रहे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा करके, तो उसके लिए भी हमने जुगाड़ बनाया है <laughs> क्योंकि हम लोग इंडियन लोग हैं तो जुगाड़ तो हमारे खून में रहता है कि हम इसको कैसे और बेटर बना सकें। तो ये हमारा रोज़ बनकर रेडी है। अब इसके ग्रीन वाले का जुगाड़ हम करते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने ग्रीन कलर का वूल लिया है और इसको एटलीस्ट ट्वेंटी टाइम्स मैंने राउंड किया है। अगर आप चाहें तो फिफ्टीन टाइम्स भी कर सकते हैं। ये टोटली डिपेंड करता है कि आपको कितना भरा वाला चाहिए, पीछे का ग्रीन है वो पत्तियों जैसे। अगर आपका ऊन थोड़ा सा पतला है तो आपको ज़्यादा बार भी लेना पड़ सकता है और अगर मोटा है तो कम में भी काम चल जाएगा। बीच पोर्शन को ऐसे बांधने के बाद में किनारे को हमको कट कर लेना है कुछ इस तरीके से। ये मैंने इसको कट कर लिया है। अब हमारा दोनों को हमको एक साथ ऐड करना है ऐसे। अब देखिए हमारा फिर से सुई धागा रेडी है। हाँ, ये सुई धागा मुझे पर्सनली पसंद है क्योंकि ये ग्लू गन है वो सभी के पास अवेलेबल नहीं रहता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि मिनिमम रिसोर्सेज में जितना अच्छा हम बना सके क्राफ्ट, किसी को ना बोले कि यहाँ से ये लाओ वहाँ से वो लाओ, तो ये ज़्यादा अच्छा रहता है। क्योंकि एक्चुअल मैं जहाँ पर रहती हूँ वहाँ से जो क्राफ्ट का शॉप है वो बहुत दूर है। तो सुई धागा तो आराम से हमको हर जगह मिल जाता है। अगर हमारे यहाँ नहीं है तो पड़ोसी से घर से भी अपन सुई लेकर आ सकते हैं कि जो हमको चाहिए, उन तो हमारे पास है ही। तो कुछ इस तरीके से मैंने इसको बनाया है और एक्स्ट्रा उनको हमको कट कर लेना है। ये देखिए रोज़, और ये रहा हमारा बहुत सारे रोज़ेस। कैसा लग रहा है आपको बताइएगा ज़रूर। इतने सारे रोज़ेस देखकर आपको कैसा लगा? मुझे तो एकदम गार्डन वाला फीलिंग आ गया। अब इसके बाद हमको ये वाइट वाला बनाना है जो बीच में हमको लगाना रहेगा, मीन्स रोज़ के जस्ट ऊपर में हमको लगाना रहेगा। ये मैंने टेन टाइम्स किया है। अगर आप इसको बड़े वाले कार्डबोर्ड में भी कर सकते हैं अगर आप एक साथ ही बनाना चाहें तो। और कुछ इस तरीके से बनाने के बाद हमको छोटा सा और ऊन लेना है और इसको काटने के बाद इसको हमको बीच से बांध देना है। कुछ इस तरीके से हमको पकड़ना है और ऐसे हमको बांधते जाना है। आप रेड रोज़ के साथ में कौन सा कलर आप प्रेफर करना चाहेंगे? जो मैंने यहाँ पर वाइट यूज़ किया, आप कौन सा कलर लगाना चाहेंगे? या तो आप लगाने के बाद, बनाने के बाद मुझे कमेंट्स कर सकते हैं कि आपने कौन सा कलर का बनाया है, या तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं कि आपको कौन से कलर के साथ में कौन सा कलर का कॉम्बिनेशन आप कौन से टेक्निक से यूज़ करते देखते हैं। कितना बार कौन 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 हो गया <laughs> मीन्स आप कौन सी टेक्निक से यूज़ करते हैं, कलर कॉम्बिनेशन आप मिक्स करके यूज़ करते हैं या देखने से जो आपको अच्छा लगे। मेरा तो टेक्निक यही रहता है कि मैं देख रही हूँ मेरे को कुछ जो आँखों को अच्छा लगे मैं वही वाला कलर चूज़ कर लेती हूँ। तो कुछ इस तरीके से सभी को गूँथते जाना है, हमको लटकने या लड़ियाँ बनाती जानी है। और जो ये आप देख रहे हैं रेड कलर में जो मैंने टैसल बनाया है वो तो आप बनाना सीख ही गए होंगे, इस कारण से मैंने इसका क्लिप ऐड नहीं किया है। अगर आपको नहीं पता है तो आप कमेंट्स मुझे कर सकते हैं, मैं इसका सेपरेट वीडियो एक डाल दूँगी। और कुछ इस तरीके से मैंने यूज़ किया है। अब आप लेंथ के अकॉर्डिंग भी बना सकते हैं कि आपको कितना लेंथ रखना है, इसका नीचे तक कितना जाएगा वो। मैंने इसमें ट्वेल्व यूज़ किया है। इसके बाद वाला लड़ी में मैंने eleven, ten, nine, eight, seven या six, five, four, three, two, one ऐसे यूज़ किया है। आप चाहें तो कई चीज़ों को आप रिपीट भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये जो टैसल के बीच में गैप है वो आपको कम और चाहिए तो आप ज़्यादा टैसल्स यूज़ कर सकते हैं। मुझे इतना ही अच्छा लगा। और ये देखिए कितना सारा बनकर रेडी हुआ है। और बाहर का नज़ारा देखिए, बरसात की यही खूबसूरती है कि सभी चीज़ें कितनी खिल कर आती हैं, बहुत सुंदर लगता है। अब इसके हमको करना है असेंबल। तो ये मैंने चोटियाँ वाला बनाया है और अगर इसको तो आप बनाना सीख ही गए होंगे <laughs> क्योंकि मैंने इतने बार यूज़ किया है इसको इस कारण से। और ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से मैंने सुई धागा की, ये इस toran का सबसे ख़ास बात मेरे को ये लगता है, इसमें आपको ना ग्लू गन चाहिए, ना ताम चाहिए, ना झाम चाहिए, <laughs> मीन्स ना तो फेविक्रिल चाहिए, ना कुछ नहीं चाहिए, ना तो फेविकोल चाहिए, कुछ नहीं चाहिए चिमकाने के लिए आपको। अगर आपके पास ऊन है, सुई है, तो आराम से आप ये वाला बना सकते हैं। और वीडियो तो मेरा वाला है ही कि जिसको आप देखकर बनाएं। तो ये देखिए हमारा बन के रेडी हो गया है और ये बहुत ही प्यारा लगता है रियल में। ये मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ, आप खुद ही बनाएंगे तो आप खुद ही सोचेंगे कि बहुत ही प्यारा बनता है ऐसे करके। और ये देखिए हमारा रोज़ बहुत प्यारा, आप एक बार बनाइए और हमको बताइए कि कैसा बना आपसे। <laughs> और अगर ऐसे वीडियो आप और देखना चाहते हैं तो ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Okay bye.